Hey friends, welcome you on Siddhartha live और एक और बेहतरीन वीडियो लेकर आ गए हैं हम GUESSTIMATE ROUND पे। जैसे कि आप लोग पढ़ सकते हो नाम what is GUESSTIMATE ROUND। यहाँ क्यों लिखा है मैंने रिटन एंड इंटरव्यू। देखिए, जैसे कि आप लोगों को पता है कि हम लोग जब कंपनीज आती हैं तो हम लोग एप्टी टेस्ट देते हैं, टेक्निकल राउंड्स देते हैं, कोडिंग राउंड्स देते हैं। पर क्या आपको ये पता है कि इसके अपार्ट फ्रॉम भी कंपनीज बहुत सारी अलग-अलग कंपनीज बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के राउंड्स कराती हैं, जिसमें एक राउंड एक बहुत इंपॉर्टेंट है, that is GUESSTIMATE ROUND। जब भी कंपनी कंसल्टिंग से रिलेटेड आती है, कंप्यूटर की कंपनीज आती हैं लाइक डेटा साइंस की, एनालिस्ट की, तो जनरली ये GUESSTIMATE ROUND comes in a picture. ये रिटर्न के दौरान भी दिया जाता है, ये इंटरव्यू के दौरान भी दिया जाता है। कई बार रिटर्न में ही आपको GUESSTIMATE दिया जाएगा और कई बार इंटरव्यू के टाइम पे GUESSTIMATE ROUND कंडक्ट होगा, और कभी-कभी दोनों ही जगह रिटर्न में भी और इंटरव्यू में दोनों में ही GUESSTIMATE ROUND होगा। आप जानना पड़ेगा कि GUESSTIMATE का मतलब क्या है। GUESSTIMATE नाम से ही पता चल रहा है आपको कुछ करना है गैस। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा, Unacademy लेकर आया है बहुत अच्छा कॉम्बैट जो होने वाला है mechanical civil C S double E C B branch के लिए। ये होने वाला है सुबह 11 बजे 14 नवंबर को। कॉम्बैट की मैं आप लोगों को कुछ खासियत बता देता हूं। ये कॉम्बैट जो होने वाला है 60 मिनट्स का, ट्वेंटी, 20 क्वेश्चंस का, इसमें 5 ब्रांचें मैंने आपको बता दी हैं, जिसके साथ साथ यहाँ पर रिलेटिव स्कोरिंग होगी जो आपके बेस्ड होगी स्पीड पर और एक्यूरेसी पर। बता दूं, Unacademy इसके साथ देगा करीब 4 करोड़ के आप लोगों को बहुत सारी स्कॉलरशिप्स। इसके साथ साथ यहाँ पर 15% गारंटी डिस्काउंट मिलेगा सिर्फ पार्टिसिपेशन करने पर। आप लोगों को एनरोल कैसे करना है, आप लोगों को Unacademy GATE COMBAT लिख दीजिए, या तो आप ये यूआरएल है जो मेरी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप उसके थ्रू चले जाइए और इस कॉम्बैट को ज्वाइन कर लीजिए। आप इसके साथ साथ क्या कर सकते हो, Unacademy की ऐप डाउनलोड कर सकते हो और ऐप के थ्रू भी आप ये कॉम्बैट को ज्वाइन कर सकते हो। आप मेरा कोड यूज कर सकते हो, that is SID12334, link description में है, कोड का नाम भी डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और इस कॉम्बैट को अनलॉक कर लीजिए। चलिए दोस्तों, सबसे पहले एग्जाम्पल देख लेते हैं हम लोग अब GUESSTIMATE ROUND में किस टाइप का क्वेश्चन आता है। ठीक है, तो जैसे देखिए बहुत ज्यादा सिंपल क्वेश्चन आता है, एक लाइन का क्वेश्चन आता है और आपको वो क्वेश्चन करना पड़ता है। जैसे कि क्वेश्चन क्या हो सकता है, क्वेश्चन हो सकता है what is monthly revenue of hair salon. ठीक है, मान लीजिए कि आपके घर के बगल में एक सैलॉन है, वो मंथली कितना कमा लेता है, ये आपको गैस करना है, ये आपको वैल्यू निकाल के देनी है। ठीक है, how many teachers in your college, तुम्हारे कॉलेज में कितने टीचर्स हैं, इसका तुम्हें वैल्यू निकाल के देना है। How many mobile people having in India, ये एक बहुत सिंपल क्वेश्चन है। और क्या सिंपल क्वेश्चन हो सकता है, कि एक साल में दिल्ली में कितनी बेडशीट बेची गई। ये बहुत सिंपल क्वेश्चन है। आप इनको अब देखिए सॉल्व करने में क्या होगा, आपको बहुत सारे अजम्पशंस लेने पड़ेंगे, ठीक है। आपको कुछ, जैसे आप मान लीजिए पहला वाला क्वेश्चन है हेयर सैलून का, तो आपको ये कंडीशन देखनी पड़ेगी कि ऑन एन एवरेज एक दिन में कितने लोग आते हैं। उसके साथ साथ हफ्ते में जैसे सैटरडे संडे है तो छुट्टी होती है बहुत सारे लोगों की, तो उस दिन ज्यादा लोग आते हैं, ठीक है। एक चीज का वो एक क्या बाल कटाने लोग ज्यादा आते हैं, दाढ़ी कटाने ज्यादा लोग होते हैं, तो इस टाइप के आपको बहुत सारे अजम्पशंस लेने होते हैं, ठीक है। और उन अजम्पशंस के बेस पे आपको एक वैल्यू निकाल के देनी होती है कि इतने रुपए एक सैलून एक महीने में कमाएगा। तो आपको एग्जाम्पल समझ में आ गए होंगे। अब मैं आपको प्लेटफॉर्म का बता देता हूं। बहुत सारे लोग कंफ्यूज होंगे कि रिटन का जब एग्जाम होगा, जब ऑनलाइन टेस्ट होगा, तो किस टाइप का रिटर्न में पूछेंगे ये लोग GUESSTIMATE। देखो रिटर्न के टाइम पे क्या करते हैं, करीब अप्रोक्सीमेटली 30 मिनट का वो टाइम देते हैं और वो एक क्वेश्चन लिख देते हैं। उसके साथ साथ आपको एक वर्ड, जो एम एस वर्ड होता है, उस टाइप का एक उनका खुद का प्लेटफॉर्म जो होगा उस पर आपको टेक्स्ट लिखने का होता है, ठीक है। तो वो आपको 30 मिनट अलॉट कर देंगे, क्वेश्चन बता देंगे। उसके बाद जैसे कि जैसे आप लेटर लिख रहे हो, जैसे आप सिंपल पीडीएफ में कुछ लिख रहे हो, तो उस टाइप से आपको लिखना पड़ेगा, ठीक है, कि तुमने पहले टोटल कितने लोगों को माना कि जो सैलून में आए, उसके बाद फिर क्या-क्या वहां पर होता है, जनरली पीपल क्या बाल ज्यादा कटाते हैं, बाल कटाते हैं तो क्या चार्जेस लगते हैं। इस तरीके से आपको पूरा पैराग्राफ लिखकर लास्ट में कंक्लूजन लिखना पड़ता है कि भाई देखिए हमने इतना रेवेन्यू इस हेयर सैलून ने कमाया होगा। इंटरव्यू में कैसा होता है, इंटरव्यू में देखिए इंटरव्यूअर आपके कैमरे के सामने होता है, वो मुंह से अपनी तरफ से एक क्वेश्चन बोलता है और कहता है कि आप अपने प-, देखिए दो तरीके हो सकते हैं, या तो इंटरव्यू आपका ऑनलाइन हो रहा है या ऑफलाइन हो रहा है, ठीक है। दोनों में ही इंटरव्यूअर क्या करेगा, बोलेगा आप एक पेपर ले लीजिए और पेपर पे मुझे जल्दी से अजम्पशंस लेके बताइए और दिखाइए वैल्यू आने वाली है इस क्वेश्चन की, क्या आंसर आने वाला है इस क्वेश्चन का। सबसे पहले हम लोग यहाँ पर कुछ पॉइंट्स को कंसीडर करेंगे, ठीक है। ये दिमाग में हमेशा GUESSTIMATE को सॉल्व करने के लिए दो तीन पॉइंट्स आप पहले से रख लो। पहली चीज, कोई भी एक फिक्स आंसर नहीं हो सकता। आपका आंसर अलग होगा, आपके दोस्त का अलग होगा, आपके पड़ोसी का अलग होगा, जो जो टेस्ट दे रहा है वो सबका मोस्ट प्रोबेबली आंसर अलग ही होने वाला है, ठीक है। कुछ लोग होते हैं जो सोचते हैं कि जैसे, आ, दिल्ली है, किसी ने बोला कि दिल्ली में एक साल में कितनी बेडशीट बेची गई, तो क्या होगा, लोगों को लगेगा कि यार बहुत सारे लोगों को पता है दिल्ली की पॉपुलेशन क्या है, ठीक है। जैसे मुझे पता है दिल्ली की पॉपुलेशन 2 करोड़ है, तो तुम 2 करोड़ को लेके सॉल्व करोगे। लेकिन उन लोगों को क्या, जो साउथ इंडिया में रहते हैं वो कभी दिल्ली गए ही नहीं, उन्हें पता ही नहीं है, और आप कैमरा, आप मोबाइल, इंटरनेट तो यूज़ कर नहीं सकते उस टाइम, तो कोई 20 लाख ले लेगा, कोई 50 लाख ले लेगा, कोई 1 करोड़ ले लेगा। तो यहाँ पे डेटा से फर्क नहीं पड़ता, फर्क पड़ता है कि आपने जिस तरीके से कैलकुलेशन की है, क्या आपने अप्रोच रखी है, क्या अजम्पशंस लिए हैं, वो मैटर करता है, ठीक है। सिर्फ डेटा मैटर नहीं करता।
तीसरी चीज होती है कि अपने डेटा को ज़्यादा से ज़्यादा सिंपल रखने की कोशिश करो। देखो दिल्ली की कोई दो करोड़ एग्जैक्ट पॉपुलेशन तो है नहीं ना, कुछ ऐसे होगी एक करोड़ अंठानवे लाख, ठीक है, छप्पन हजार तीन सौ बहत्तर मान लो। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग ज़्यादा से ज़्यादा डेटा को सिंपल रखेंगे, ठीक है, डायरेक्टली दो करोड़ मान के सॉल्व करेंगे, या आप परसेंटेज बेसिस पे भी काम कर सकते हो, ठीक है। टू सॉल्व दीज प्रॉब्लम्स, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए पहली चीज़ मैं आपको बता दूं, सबसे ज़्यादा ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं वो कंसल्टिंग कंपनी में आती हैं, मैंने पहले बता दिया। दूसरा, कुछ डेटा साइंस की या डेटा एनालिस्ट की जो कंपनी आती है उनमें ये प्रॉब्लम आती है, ठीक है। जनरली एमबीए के जो ग्रेजुएट्स होते हैं वो इस इन टाइप की प्रॉब्लम से बहुत ऑफन होते हैं, या कॉमर्स के स्टूडेंट होते हैं बहुत आसानी से इन क्वेश्चंस को कर देते हैं। बट अगर हम इंजीनियर्स हैं तो हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल होता है इन तरीके से प्रॉब्लम को करने को, क्योंकि हम लोग इस टाइप की प्रॉब्लम जनरली सॉल्व नहीं करते हैं। तो मैं आपको क्या करूंगा, अपने Telegram चैनल पर मैं आपको यहाँ पे दो तीन लिंक डालने वाला हूँ और पीडीएफ डालने वाला हूँ क्वेश्चंस की और उनके आंसर्स की। तो आपको क्या करना है, आपको समझना है अच्छे तरीके से, क्योंकि बहुत अच्छी अच्छी फैकल्टीज ने पढ़ाया है कि GUESSTIMATE को सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए कि पहले GUESSTIMATE क्या होता है और सॉल्व करने के लिए मैं आपको कंटेंट दे रहा हूं, तो आप उस तरीके से उस कंटेंट को समझिए और एटलीस्ट थोड़ा बहुत प्रैक्टिस करके रखिए कि जब भी आपके एग्जाम ऑनलाइन PLACEMENT टेस्ट आए, इंटर्नशिप के लिए टेस्ट आए, तो आप प्रिपेयर होने चाहिए पहले से ही, ठीक है। तो लिंक आपको सारी Telegram पर मिल जाएंगी किस तरीके से। इसके बाद मैं इतना ही बोलूंगा, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो को शेयर भी कर दीजिएगा। इसके साथ साथ मेरे Instagram पे आपको कोई भी डाउट हो आप पूछ सकते हैं रिगार्डिंग क्या राउंड्स होते हैं, आपको कैसे करना चाहिए, अप्रोच क्या होनी चाहिए, तैयारी कैसे करें प्लेसमेंट्स के लिए, आप यहाँ हमसे पूछ सकते हैं। Telegram से आप सारी लिंक को ध्यान से उठा लीजिएगा। इसके साथ साथ FB पेज से भी आप ज्वाइन कर लीजिए, FB पेज पे भी बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट मैं डालता रहता हूं। तो बने रहें, जुड़े रहें Siddhartha LIVE के साथ। नमस्कार।